दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे नागार्जुना के प्रोडक्ट profex super के बारे में। इसमें क्या-क्या होता है और ये कैसे कार्य करता है और किस प्रकार कार्य करता है, और दोस्तों इसे हम कौन-कौन सी फसलों पर प्रयोग कर सकते हैं, इसकी मात्रा बताएंगे, इसका प्राइस बताएंगे, सब बताएंगे। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Jagansingh और शुरू करने से पहले आपसे अनुरोध करूंगा, यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों में शेयर करें ताकि जो हमारे दूसरे किसान दोस्त हैं वो भी इससे फ़ायदा उठा सकें। तो दोस्तों, इसमें जो होता है वो होता है प्रोपोनोफॉस 40% प्लस साइपरमेथ्रिन 4%। इस प्रकार ये जो हमारे फसलों पर विभिन्न प्रकार के लगने वाले कीड़े हैं उनका सफाया करता है। अब ये कौन-कौन सा कीड़ों को सफाया करता है इसके बारे में बताते हैं। ये मुख्य रूप से जो कपास में लगने वाली गुलाबी सुंडी होती है उसको नष्ट करता है और इसकी तीनों अवस्थाओं को नष्ट करता है, यानी कि जो पतंगा होता है उसको भी नष्ट करता है और जो लार्वा होता है उसको भी नष्ट करता है और अंडा होता है उसको भी नष्ट करता है। क्योंकि हमारी ज़मीन में जो पिछले प्यूपा पड़े रहते हैं उनमें से जब पतंगे निकलते हैं और इनको नष्ट न किया जाए तो ये अंडे दे देते हैं और अंडे फिर लार्वा में बदल जाते हैं और लार्वा फिर प्यूपा में बदल जाता है और प्यूपा में फिर पतंगे निकलने स्टार्ट हो जाते हैं। इस प्रकार ये तीनों अवस्थाओं पर इसका असर होता है और ये अच्छी प्रकार हमारे कीड़ों को नष्ट करता है। इससे जो मरने वाले कीड़े हैं जो लाल सुंडी के अलावा वो है स्टेम बोरर, सूट बोरर और फ्रूट बोरर। इसके साथ जैसिड एसिड पर भी इसका असर होता है। तो दोस्तों, अब इसकी मात्रा की बात कर लेते हैं। इसकी जो डोज है वो आपको 2 एम एल प्रति लीटर के हिसाब से लगानी चाहिए। ये अच्छी डोज होती है और एक अच्छी आदर्श डोज होती है। और इस प्रकार एकड़ के बारे में बताया जाए तो फसल की वृद्धि के अनुसार ये 300 एम एल से 500 एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से पर्याप्त होती है। और दोस्तों, इसका प्रयोग करके आपको अच्छी प्रकार अपनी फसलों पर कीड़ों का जो असर है वो समाप्त हो जाएगा और अच्छी फसल होगी। और दोस्तों, हमने जैसे बताया कि ये मेन रूप से इसका जो असर होता है कपास पर तो बहुत ही अच्छा असर होता है। और दोस्तों, इसके साथ साथ इसको आप धान, गन्ना, गेहूं, चना, मसूर, सोयाबीन और सब्जी वाली फसलों जैसे भिंडी, टमाटर, लौकी, खीरा, करेला आदि जो फसलें होती हैं, इन सभी फसलों से हमारे कीड़ों से मुक्ति दिलाता है। इस प्रकार इसका प्रयोग करके आप अपनी फसलों को विभिन्न प्रकार के कीड़ों से बचा सकते हैं और अपनी फसल से ज़्यादा पैदावार लेकर अच्छा लाभ कमा सकते हैं। तो दोस्तों, इसका प्रयोग करते समय हमें काफ़ी सावधानी बरतनी चाहिए, क्योंकि जो इसका जो स्प्रे है वो हवा की दिशा में करना चाहिए और मास्क और ग्लव्स पहनकर स्प्रे करना चाहिए और स्प्रे के दौरान कुछ खाना पीना नहीं चाहिए। और इसका जो बचाव है बच्चों, पशुओं और जो मछली और जो पालतू जानवर हैं, जंगली जानवर हैं, उनकी पहुंच से इसे दूर रखना चाहिए। इस प्रकार इससे आप फ़ायदा उठा सकते हैं। इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए दीजिए आज्ञा। नमस्कार।